हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? I hope आपसे बढ़िया होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो Artificial Hybridisation के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपको इसके बारे में थोड़ा सा अंदाजा लग गया होगा Artificial Hybridisation का मतलब क्या होता है, क्योंकि इसके नाम से ही Artificial Hybridisation का मतलब ये होता है कि कुछ ये ऐसी टेक्निक्स हैं जो कि इंसानों ने लगाई फ्लावर्स के अंदर और वो इसमें सफल भी हो गए। ऐसी क्या टेक्निक्स थी वो हम इसे पढ़ने वाले हैं। It is a method to improve crop yield, ठीक है, फसल की पैदावार बढ़ाने के लिए ये मेथड हमने अपनाया गया, ठीक है। इसका मेन जो उद्देश्य था वो यही था। In this method it is essential to ensure that the right kinds of pollen grains are used. इस मेथड में यह सुनिश्चित कर दिया जाता है पहले से ही कि हमें जो पॉलन ग्रेन्स हैं वो सही यूज़ करने हैं, मतलब राइट पॉलन्स यूज़ करने हैं। And the stigma is protected from unwanted pollen grains. It is achieved by, देखिए जो हमारे स्टिग्मा है, ठीक है, उसको प्रोटेक्ट किया जाता है किससे? अनवांटेड पोलन से। अनवांटेड पोलन से आप यहाँ पर समझ रहे होंगे जो ऐसे पॉलन्स जो हमें नहीं चाहिए, जिसमें क्या है आप समझ रहे होंगे कि ऑटोगेमी के पॉलन्स होंगे, मतलब आपका कोई बाइसेक्सुअल फ्लावर है, ठीक है, अब वो बाइसेक्सुअल फ्लावर में आपका मेल गैमेट्स भी है, फीमेल गैमेट्स भी है। अब जो मेल गैमेट है हमारा वो फीमेल गैमेट से कहीं फर्टिलाइज ना कर जाए, उसे बोलते हैं हम अनवांटेड पॉलन, जो कि हमें नहीं चाहिए। हमें चाहिए कोई दूसरा पॉलन जो कि एक सुपीरियर करेक्टर लेकर आएगा, ठीक है। क्यों लेकर आएगा? क्योंकि वो दूसरे फ्लावर से आ रहा है, इसीलिए हमें कोई दूसरा पॉलन चाहिए फर्टिलाइजेशन के लिए। हमें वो पॉलन नहीं चाहिए, हमें ऑटोगेमी नहीं चाहिए, हमें ऑटोगेमी को क्या करना है, रोकना है। तो कुछ ऐसी टेक्निक्स अपनाई गई ऑटोगेमी को प्रिवेंट कर लिए। पहली टेक्निक हमारी इमेस्कुलेशन और सेकंड टेक्निक हमारी बेजिंग, ठीक है। सबसे पहले हम इमेस्कुलेशन पढ़ते हैं। इमेस्कुलेशन में क्या हुआ है, बहुत सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं है। The anther is removed from the bud if the female parents bears bisexual flower. अब मान लीजिए कोई एक हमारा बाइसेक्सुअल फ्लावर है, ठीक है, ये मान लो हमारा बाइसेक्सुअल फ्लावर हो गया। अब इसके पास क्या है, इसके पास पिस्टल तो है ही, ठीक है। अब इसके पास क्या है, फिलामेंट के साथ एंथर भी है। अब इसके पास क्या है, मेल गैमेट भी प्रेजेंट होगा पॉलन की फॉर्म में, और इसके पास फीमेल गैमेट भी प्रेजेंट होगा एग की फॉर्म में। अब क्या होगा, कहीं ये वाला जो इसके पास पॉलन्स हैं, अगर ये इसके सरफेस पर आ गए, स्टिग्मा के सरफेस पर, और अगर ये इसे फर्टिलाइज कर गया तो क्या होगा, कोई भी वेरिएशन अगली जनरेशन में हमें नहीं पाएगी। तो इसको रोकने के लिए हमने एक इमेस्कुलेशन की टेक्निक अपनाई, ठीक है। क्या अपनाई? इमेस्कुलेशन की technique. The anther is removed from the bud. अब मान लीजिए आपका जो फिलामेंट है, ठीक है, अब इसमें जो ये एंथर है इसको क्या कर देंगे हम, बड फॉर्म में ही यहाँ से रिमूव कर देंगे, कट कर देंगे, इमेस्कुलेट कर देंगे। जो बायोलॉजिकल लैंग्वेज में कट का जो फॉर्म होती है उसे बोलते हैं हम इमेस्कुलेट, ठीक है। क्या कर देंगे हम इसे, इमेस्कुलेट कर देंगे और इससे सीधे अलग कर देंगे, किससे, फिलामेंट से। तो क्या होगा, जब एक कहावत है, ना रहेगा बाँस ना बजेगी बांसुरी। जब आपका पोलन ही नहीं रहेगा वहाँ पर तो आपका फर्टिलाइजेशन कैसे होगा, ठीक है। तो देखिए अब बढ़ते हैं आगे। ये क्या है, अगर आपको ये टेक्निक कहाँ अपनानी है, अगर वो बाइसेक्सुअल फ्लावर है तो, यूनिसेक्सुअल फ्लावर तो कोई बात ही नहीं है, तो इमेस्कुलेशन टेक्निक की आपकी कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपका जो फ्लावर है यूनिसेक्सुअल। अगर बाइसेक्सुअल फ्लावर है तो आपकी जरूरत पड़ेगी, क्यों? क्योंकि आपको एंथर को रिमूव करना है बड स्टेज में से, ठीक है। अब देखिए अगली टेक्निक क्या है। अगली टेक्निक है बेजिंग। क्या है? बेजिंग। The emasculated flower, अब जो आपने बड की फॉर्म में एंथर को रिमूव कर दिया है उसे बोल देंगे हम emasculated flower is covered by a base. अब उसको हमें कवर भी करना पड़ेगा as not to allow contamination of the stigma by unwanted pollen grains, ठीक है। अब उसको क्या है, हम बेच कर देंगे जिससे कि कोई भी अनवांटेड पोलन उसके पास ना आ जाए, ठीक है। अगर दोबारा से मतलब मान लो उग गया वो, दोबारा से उसके पास पोलन्स आ गए तो क्या है, कंटेमिनेशन हो जाएगा, ठीक है। उसे कंटेमिनेशन बचाने के लिए हम क्या करते हैं, उसको ऊपर से बेच कर देते हैं, कवरिंग कर देते हैं उसकी। अब देखिए अगला पॉइंट क्या बोला है यहाँ पर हमारा, when the stigma of the based flower, जब हमारा जो स्टिग्मा होता है बेस्ड फ्लावर का बिकम्स रिसेप्टिव, मान लीजिए अगर वो डेवलप हो गया है, एक अच्छी कंडीशन में है, the collected pollen grains are dusted on to the stigma. अब जो हम इंसानों के द्वारा जो अलग तरह के फ्लावर में से लाए गए पोलन्स हैं, हम उस स्टिग्मा के सरफेस पर क्या कर देंगे, डस्ट कर देंगे उन्हें, ठीक है। And then the flower is rebased, और फिर क्या है, फर्टिलाइजेशन प्रोसेस तो हमारी हो गई, तो उसका अब उसका मतलब क्या हुआ, किसका, उसको बेस्ड करने का, तो उसे हटा दो, ठीक है। तो उसे क्या कर देंगे हम, रीवेस्ट कर देंगे आफ्टर the fertilisation. क्यों? क्योंकि हमने पोलन्स तो लगा दिए पहले ही, डस्ट कर दिए। अब क्या है, if the female parent is unisexual, मान लीजिए अगर आपका फीमेल पेरेंट यूनिसेक्सुअल है तो इमेस्कुलेशन is not necessary. मैंने आपको पहले बता दिया, अगर आपका जो फ्लावर है वो बाइसेक्सुअल नहीं है, यूनिसेक्सुअल है, तो आपके इमेस्कुलेशन के प्रोसेस को कोई मतलब नहीं है यहाँ पर। इन this case, अब इस कंडीशन में क्या हुआ, the female bud is directly based and when the stigma turns receptive suitable pollen grains are dusted on to, so it is allows to germination, ठीक है। अगर मान लीजिए फीमेल पेरेंट जो है आपकी यूनिसेक्सुअल है तो उसके पास आराम से हम क्या कर देंगे, डस्टेड कर देंगे पोलन को, पोलन ग्रेन्स को, जो डिजायर्ड पोलन है, जो अगली जनरेशन में क्या ला सकते हैं, सुपीरियर करेक्टर ला सकते हैं, जो कि हमारे क्रॉप यील्ड में महत्वपूर्ण होते हैं। सुपीरियर करेक्टर आप सब जानते होंगे, जो कि बहुत फायदेमंद होते हैं। तो ये सब किस लिए किया गया, Artificial Hybridisation का कंसेप्ट किस लिए किया गया, हमारे खेती के क्षेत्र में अच्छी पैदावार बढ़ाने के लिए। तो ये सब क्या है, ऐसी टेक्निक्स अपनाई गई, जो कि दो टेक्निक्स है, आपको ज़्यादा ध्यान रखना है इसमें। एक, एक बस आपकी इमेस्कुलेशन और दूसरी बेजिंग। इमेस्कुलेशन मतलब आपका जो पोलन है, सॉरी एंथर है, उसको अपने बड, बड स्टेज में ही वहाँ से क्या कर दिया, इमेस्कुलेट कर दिया, मतलब कट कर दिया।
और उसके ऊपर से क्या कर दी, बेजिंग कर दी, उसको कवर कर दिया, जैसे कि वो कंटेमिनेशन में ना आ जाए स्टिग्मा के सरफेस में। तो बस इस वीडियो में बस इतना ही Artificial Hybridisation में। अब जो हमारा अगली वीडियो आएगा वो आएगा डबल फर्टिलाइजेशन पर, और ये थोड़ा सा टॉपिक जो है इंपॉर्टेंट है, तो मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को मैं बोर्ड पर पढ़ाऊँगा सभी को, ठीक है। तो अगली वीडियो जो आएगी वो बोर्ड पर आएगी। चलिए, thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कर देना और लाइक भी कर देना। Thank you.